कि हेलो फ्रेंस आप हमें लाइट देख रहे हैं और इस वीडियो में हम जो है क्ईक अन्बॉक्सीन करेंगे तो फ्रेंड्स यह हमंरी परकार क्सीरिज है जिसमें हम आपको दिखाते हैं कि इस box के अंदर आपको क्या-क्या actual में मिलने वाला है क्योंकि हम zone पर या नापतोल की वीडियो में दावे तो बहुत किये जाते हैं पर reality में क्या-क्या दिया जाता है हम उस topic पर हम बात करते हैं और we hope आने वाले time में आपको बहुत सारे ऐसे gadget दिखाने वाले हैं अगर आप seller हैं तो आप अपने product हमारे पास भेज सकते हैं तो हम किसी परकार का charge किसी से कभी नहीं करते हैं तो friends यह है हमारे पास एक परकार का electric cleaning dust remover feeder कह सकते spring duster है friends तो standard size है इसमें और जैसे आप नापतोल पर वीडियो में दिखते हैं कि एक परकार का duster हमने यहां लगाया flower fort में लगाया या पंखे में लगाया तो actual में यह क्या product है तो वो हम आपको बताएंगे तो friends सबसे पहले हम इसका price बतादे तो यह हमें online Amazon पर 700 रुपेका पढ़ा है without delivery charge यानकी total net जो है 700 रुपेका पढ़ा है तो आपको कई परकार के model मिल जाएंगे कोई costly होगा कोई सस्ता होगा तो कोई खास फर्ख नहीं होता जैसे हम आप कोई थोड़ा सा बड़ा दिखाते हैं यह picture शाय थोड़ी बड़ी हो जाए तो यह है ऐसे सफाई करता है और इसमें जो है अगर हम देखें इस बॉक्स पे क्या-क्या लिखा हुआ है तो सबसे पहले हम देखते हैं इसमें जो है अगर आप देखें तो motorize इसका यह आपका यह आपका है तो एक परकार का spin duster कह सकते हैं अगर बहुत सारे नाम इनको दिये जाते हैं और आप इसको furniture का साफ करने के लिए जैसे यह हमारा LED TV है उसको साफ करने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं अपनी window को साफ कर सकते हैं इसको चलाने के लिए आपको चार बैटरी घड़ी वाले सेल आपके यहां पर डलेंगे तो अभी हम हमारे साफ कोई है नहीं तो हम उसका ज़्यादा आपको बता नहीं पाएंगे खोल कर और इसमें अगर और देखें तो इसमें ceiling fan का सबसे अच्छा यूज है और हम भी आपको ceiling fan साफ करते हुए दिखाएंगे और आपको अपना final review देंगे क्योंकि हमने अब इसको एक बार भी इस्तमाल नहीं किया है और अगर इसके और ज्यादा इसमें detail कुछ भी नहीं है और चलिए फ्रेंड्स अब क्या product है आपको इसके अंदर क्या-क्या मिलेगा इसमें किसी परकार के cell आपको नहीं मिलेंगे तो इसमें लिखा भी है not included तो four cell ड़नेंगे AA type के जैसे की 1.58 के आपको एक main unit यह आपकी यह है इसमें यह on-off button है यहाँ पर आपको यह लगाना होता है इसके साथ जो है दो extension मिलेंगी जैसे यह बड़े वाला आपने लगार का है और अगर आप देखेंगे तो यह छोटे वाला यह है और यह दो पाइप है जिसको जोड़ना आपको आना चाहिए जैसे आप यह फोटो में देख रहे हैं इसको लंबा करने के लिए जैसे यह इस सीलिंग फैन को साफ करने के लिए इनको आपस में जोड़ना होता है और इसको जोड़ने के लिए इसके अंदर आपको यह दो मिले हुए तो यह अभी हमने जोड़ा नहीं कि कैसे जोड़ना है तो वी नेक्स टाइम जो हम सको आपको जोड़कर भी दिखाएंगे और य वहती सिंपल है इसमें जो है दो परकार के मोडल आ रहे हैं तो जैसे हमने अमजोन पर कईयों के कमंट्स पढ़े थे भाई कईयों में पुश बटन होता है पुश का मतलब लगातार दबा के आपको साफ करना पड़ता है इवन मैंने वीडियो में भी देखा था कि लगातार अधी बटन होगा, और एक में ओन-ओक बटन तो यह हमारा ओन-ओक बटन वाला है उना दबाया यह चलो करा है अब यह सफाई करता कि नहीं करता है यह हमें नहीं पता चोब एक बार भी प्राइन ही किया अगर हम इसकी क्वाल्टी की बात करें तो काफी मजबूत है और हमें लगता है कि इसको साफ्स जरूर करना चोई कई लोग कह रहे थे बहुत में हमने पड़ा थी यह इतना हलकी मोटर है कि बहुत चलता लिकत है कि इतनी पावरफुल मोटर है आपकी शायद सेल जो है जादा देर तक सर्वाइज ना करें तो हमारी एडवाइज है कि नॉर्मल सेल की बजाए डूराबल सेल आते हैं डूरा सेल आते हैं जो कि 35 रुपीस पर 30 पड़ेगा वो डाले तो इसकी लाइज जाहे लॉं नहीं है क्योंकि इसमें भी आपको कई मोडल मिल जाएंगे मतलब एक एक हजार बीड़े हजार की चीज सेम होती है लगब तो यह हमें सिरफ 700 रुपैका पड़ा है तो अच्छी क्वालिटी का आप क्या सकते हैं इस परकार का मोट प्रोटक्त है जैसे हमने दुआय बंद ह हो गया और दवारा करोगे तो यह स्टाइट हो गया तो जब भी आप ले तो पुश बटन वाला ना ले मतलब ऑन ओफ वाला ले तो धहतर रहता और नीले में हमेशा बिना पुश बटन के आता है वे तो यह तो यह था फैंट्स इसमें जो है आप चाहो तो अबना छोटा ह इसमाल कर सकते हैं और इसको लंबा करने के लिए जैसे ज्यादा हुचाई तक ले जाने के लिए यह जोएंटर है और मैं भी आसानी से लग जाना चाहिए हम किसी टेक्निशन को दिखाएंगे जिससे यह आपस में जोट सके तो फ्रेंड्स यह था लबाउट और हमने आपक काफी इंट्रेस्टिंग था वो था स्वीप ड्रेग आल इन वन तो एक परकार का यह फ्लोर क्लीनर कह सकते हैं तो शायद हम आपको यह थोड़ा दिखा देते हैं इसमें करना क्या होता है कि ज़स्ट आपने यूँ मूव करना होता है और यह भी गंदगी है यह उठा लेता है तो ज़्यादा यह हमें पसंद नहीं आया बट यह को कि यह थोड़ा सस्ता मोडल था तो इसका यह वला इससा खुला हुआ था तो आप अगर अच्छी क्वालिटी का लेंगे तो यह भी आपको फिर एक बार चला कर दिखा देते हैं तो बहुत ही महिलाओं के लिए खास दोर पर बहुत ही काम की चीज कह सकते हैं तो बहुत ही मजबूत और हाई क्वालिटी की कह सकते हैं पावर्फुल मोडरिस में लगे हुए है जश्ट दिकत यह है कि आपको इसको थोड़ी स के सकते हैं तो बहुत नाम से आपको ओनलाइन मिल जाएगा तो यह आप हम वीडियो के नीचे लिंक डाल देंगे तो आपको ओनलाइन जो है जरूर लाइक कीजिए, कोई डाउट हो, आप कमंड बॉक्स में पूस सकते हैं, दन्यवाद।